प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपका JM SHASTRI BIRLA चैनल पर। कुछ दिन पहले मैंने बताया था कि सुपर सौ एग्जाम के फॉर्म निकलने वाले हैं, तो आपके लिए खुशखबरी है, आज 15 तारीख हो गई है और Registration के लिए लिंक ओपन हो चुका है। जो बच्चा सुपर सौ की परीक्षा पास कर लेता है उसको 2 साल तक हरियाणा सरकार द्वारा 11वीं और 12वीं कक्षा के साथ IIT व नीट जैसी परीक्षाओं की फ्री में तैयारी करवाई जाती है। इस वर्ष 2022 में 15 मई से 31 मई तक आवेदन चलेंगे और उसकी लेवल 1 की परीक्षा 4 जून को आयोजित होगी। लेवल 1 पास करने वाले बच्चों की परीक्षाएं लेवल 2 के लिए होगी इत्यादि बातें मैंने पहले वीडियो में बता दी थी। जो बच्चे दोनों स्तरों की परीक्षाओं में पास हो जाएंगे उनकी 15 जुलाई से रेगुलर क्लासेज सरकार के द्वारा चलाई जाएंगी। हो सकता है कुछ बच्चों को अभी तक इस एग्जाम के बारे में जानकारी ना हो, थोड़ी सी जानकारी मैं एक बार दे देता हूँ। सुपर सौ फार्म वो बच्चे भर सकते हैं जिन्होंने सरकारी विद्यालय से 10वीं कक्षा पास की हो और 11वीं क्लास में medical या non medical stream से वह पढ़ाई कर रहा हो। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आवेदन फॉर्म कैसे भरें। सबसे पहले आप हरियाणा स्कूल एजुकेशन की वेबसाइट पर जाएं। उसके बाद होम पेज पर दिए गए हरियाणा सुपर सौ apply लिंक पर टैप करें और अपना आवेदन फॉर्म भरें। आवेदन के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में नंबर 1 पे दिया है, student must have appeared 10th class examination from any school run by Haryana government. इसका अर्थ है बच्चों, जो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी के अंतर्गत स्कूल हरियाणा सरकार द्वारा चलाए जाते हैं, उन विद्यालयों से जिन्होंने 10वीं कक्षा पास की है वही इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। दूसरी बात है, student must have passed 9th class examination with more than 60% irrespective of the nature of school. अर्थात 9th class में हमारे 60% नंबर होने चाहिए, तभी हम इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेवल 1 के लिए जो इंस्ट्रक्शन है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। Registration सुपर सौ के लेवल 1 के लिए 15 मई 2022 से 31 मई 2022 के मध्य होगा। Registration करने से पहले जो मुख्य मुख्य दस्तावेज और बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। स्टूडेंट के पास जेपीजी फॉर्मेट में 300 केबी से कम का नवीनतम पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए। उसके बाद Bonafide certificate जो कि स्कूल से इश्यू होगा वो इस वीडियो में दिखाया गया है। जहां से आपने 10वीं कक्षा पास की है उस स्कूल के प्रिंसिपल या हेडमास्टर से आपको उसको अटेस्टेड करवाना होगा।
उसके बाद स्कूल कोड, विद्यार्थी का एस आर एन नंबर आपको पता होगा, हर बच्चे का ये अलग अलग होता है। स्कूल का डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक आदि भर के आप Registration के प्रोसेस पर जा सकते हैं। आवेदन करने के लिए प्रत्यक्ष लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है। इसके बाद जैसे ही गो टू Registration पर हम क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा। जैसे name as on Aadhaar, Aadhaar के बेस पर हमारा नाम लिखा जाएगा। इसके बाद फादर नेम, जैसा फॉर्मेट दिखाया है कि नाम का पहला अक्षर कैपिटल और उसके बाद स्मॉल आएंगे, उसी प्रकार आप भरें। Mother name, date of birth, gender, class, category, जो आपके सामने टैब में दिखाई दे रहा है वही आप भरेंगे। स्कूल कोड, जहां से आपने दसवीं क्लास पास की है उसका स्कूल कोड भरें। वहां के प्रिंसिपल या हेडमास्टर से आप पूछ सकते हैं। परसेंटेज नाइन्थ क्लास की, एड्रेस, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक इत्यादि भरने के बाद मोबाइल नंबर वही भरें जो हमारा वर्किंग है और जिसके ऊपर व्हाट्सएप भी चल रहा हो। एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी भरें, अपने माता पिता भाई बहन का भर सकते हैं। इसके बाद एस आर एन नंबर ये पहले भी हो चुका है और अपने फ़ोटो और Bonafide certificate लगाकर इसके बाद हम सबमिट कर देंगे, हमारी आवेदन प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। किसी भी समस्या के लिए हेल्पलाइन नंबर व फ़ोन नंबर स्क्रीन पर दिए गए हैं।